नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक न्यू वीडियो में। दोस्तों, मुझको पता है कि आप कहीं भी किसी स्कूल में पढ़ते हैं, चाहे वो स्कूल सरकारी हो या फिर प्राइवेट हो, तो वहाँ पर क्या होता है, हमारा एग्ज़ाम्स होता है। तो एग्ज़ाम्स में क्या होता है कि हमारा कुछ नंबर का एग्ज़ाम होता है, यानी परीक्षा होता है, और उस कुछ नंबर में हमारा कुछ ही नंबर आ पाता है परीक्षा देने के बाद। तो जो नंबर हमारा आया है, कितना प्रतिशत नंबर आया है, यह निकालना हो तो कैसे निकालेंगे, सबसे आसान विधि क्या है, इस वीडियो में सीखिए। देखिए, सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़िए केयरफुली, समझिए और काफ़ी आसानी से सॉल्व कीजिए। तो हमारा क्वेश्चन बोल रहा है, देखिए एक हज़ार चार सौ बीस यानी चौदह सौ बीस। मान लीजिए आप कहीं भी प्राइवेट स्कूल में पढ़ते हैं, उसमें चौदह सौ नंबर का एग्जाम हो गया। बीस नंबर को छोड़िए, मैं अपने से ऐड कर दिया हूँ। आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखना है। तो देखिए, मान लीजिए कि चौदह सौ बीस नंबर का क्या हुआ है, आपका एग्जाम हुआ है, इसमें आपका पाँच सौ सत्तर नंबर आया है, तो कितना प्रतिशत नंबर आया यह आपको ज्ञात करना है। क्या ज्ञात करना है, कितना प्रतिशत। तो देखिए, सबसे पहला काम, जब भी इस टाइप का क्वेश्चन आपको मिले तो जो नंबर आपका आया है उसको लिखना है। तो कितना आया है, पाँच सौ सत्तर। तो लिखेंगे आप solution according to the question, question के अनुसार हमारा जो है ना 570 नंबर आया है, इतना लिख लिया। अब इसमें गुना करना है 100 से, क्यों? क्योंकि हमको प्रतिशत निकालना है और प्रतिशत निकालेंगे तो 100 तो आएगा ही, तो 100 से गुना कर दिया और इसी में डिवाइड करना है टोटल नंबर, यानी जितना नंबर का आपके आपका एग्जाम हुआ है ना इससे, तो 1420 है, तो हम यहाँ पर लिख देंगे 1420। अब देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक जीरो से एक जीरो यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा। तो करना क्या है, सिंपल से 570 का गुना करेंगे 10 में, तो जब 570 का गुना करेंगे 10 में तो आपका हो जाएगा सत्तावन सौ। कितना हो जाएगा, सत्तावन सौ, यानी ये वाला जीरो जो है इसमें लग जाएगा। और बाटा में क्या है, यहाँ पर 142 है, तो 142 लिख देंगे। अब देखिए करना क्या है, इस सत्तावन सौ में आपको 142 से क्या करना है, डिवाइड करना है, यानी भाग करना है, चूँकि बटा में है। तो जब हम सत्तावन सौ में एक सौ बयालीस से डिवाइड करेंगे तो हमारा डिवाइड यानी भागफल आएगा चालीस दशमलव एक चार और इतना परसेंट हमारा नंबर आया है। और ये हो गया हमारा पहले क्वेश्चन का आंसर। आप डिवाइड करके देख लीजिएगा, इतना ही आएगा। तो दोस्तों ये रहा मेरा सेकंड क्वेश्चन। देखिए इसमें क्या बोल रहा है कि अगर 700 नंबर का आपका एग्जाम होता है, इसमें 470 नंबर आता है, तो कितना प्रतिशत नंबर आया यह ज्ञात करना है। तो करेंगे क्या, लिखेंगे यहाँ पर सॉल्यूशन।
According to the question, question के अनुसार जो नंबर आपका आया है सबसे पहले उसको लिखेंगे। 470 आया है तो यहाँ पे लिखेंगे 470। इसमें गुना करना है आपको 100 से, चूँकि हमको परसेंटेज ज्ञात करना है। अब देखिए डिवाइड करेंगे टोटल नंबर यानी इस 700 से, चूँकि हमको टोटल 700 नंबर का एग्जाम हुआ है। अब देखिए दो जीरो से दो जीरो कट गया, अब क्या बच गया यहाँ पर, यहाँ पर 470 का मल्टीप्लाई करेंगे वन में तो 470 होगा, बाटा में क्या है सात है, तो बाटा में यहाँ पर सात लिख देंगे। अब देखिए क्या करना है, भाग करना है। तो देखिए सात के पहाड़ा में सैंतालीस तो नहीं आएगा, लेकिन सैंतालीस से थोड़ा सा कम बयालीस आएगा। कितने बार में, तो सात छः क्या होता है बयालीस, यानी यहाँ पर हम लिखेंगे छः। अब देखिए सात छः के बयालीस, तो यहाँ पर क्या है सैंतालीस, तो इसमें से पाँच बचेगा, उस पाँच को इस जीरो के पहले लगाएंगे तो हो जाएगा पचास। अब सात से डिवाइड करेंगे पचास में, तो सात के पहाड़े में पचास तो नहीं आएगा, लेकिन पचास से थोड़ा सा कम उनचास आएगा। कितने बार में, तो वह आएगा आपका सात बार में। अब देखिए उनचास आ गया सात बार में, तो पचास में से उनचास माइनस करेंगे तो एक आएगा भागफल। उस एक पर क्या करेंगे, यहाँ पर दशमलव लगाएंगे और उस एक पर जीरो लगाएंगे तो हो जाएगा दस। और सात के पहाड़ा में दस तो नहीं आएगा, लेकिन दस से थोड़ा सा कम सात आएगा कितने बार में, एक बार में। अब देखिए जब दस में सात माइनस करेंगे तो तीन आएगा, उस तीन पर जीरो लगाएंगे चूँकि दशमलव लगा दिया है तो हो जाएगा तीस, और सात के पहाड़ा में तीस नहीं आएगा, तीस से थोड़ा सा कम अट्ठाईस आएगा कितने बार में, चार बार में, यानी सड़सठ दशमलव एक चार प्रतिशत। ये हो गया हमारा सेकंड क्वेश्चन का भी फाइनल आंसर। इसी तरीका से फटाफट आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। I hope कि ये प्रोसेस आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और पहली बार तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।